नमस्कार, मेरा नाम है शेफर पाल सिंग सोकी और मैं बनाने सिखा रहा हूं को कड़ाई छोले वैसे तो ये रेसिपी बहुत लेंदी है लेकिन मैं बना रहा हूं बड़ी सिंपल तरीके से ताकि आप घर पे आसानी से बना सके सबसे पहले तो ये जो काबली छोले है इनको आप भिंगा ले ओवर्णाइट भिंगाएगे तो बेस्ट रिजल्ट्स होते हैं और जितनी देर भिंगेंगे उतने फ्लफी होते हैं भिखाने के बाद ये उबाल के रखे मैंने कैसे उबाले भई वो तो सफेद है ये काले कैसे होगे अच्छा उबालते वक आपने दो काम करने हैं एक तो चाय पत्ती जो है एक मलमल के कपड़े में बांदे और साथी साथ उबाले और उसके साथ साथ क्या करेंगे थोड़ा सा आमला भी डाल देंगे, आमला जो है, इन छोलों में थोड़ा सा खटापन पैदा करता है, तो ये उबले हुए छोले यहां रखें, इनको मैं ले लेता हूँ एक बोल में, पानी नहीं लेंगे इसका, खली छोले, ये जो छोले मैं बना रहा हूँ, इसमें छोले के पानी की ज मसाले डालते हैं, दो पड़े चमच, छोले मसाले, एक छोटा चमच, लाल मिर्च पाउडर, साती साथ धनिया पाउडर, एक बड़ा चमच, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, एक छोटा चमच, और आमचूर, एक छोटा चमच, आमचूर, ये सब डल जाने के बाद, इसम गरम मसाला और नमक स्वाद अनुसार नमक डाली यह सब डालने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेता हूं यह बड़ा आसान तरीका है जैसे मैं बता रहा हूं वैसे बनाइए मिक्स करने के बाद यह दोनों गैसरें चालू कर लेते हैं एक में छोले बनाना है और एक में घ घी घरम करना है चाहा घी ले लें चार बड़े चम्मज घी को जो है अच्छी तरह से घरम होने देना है और यहां पर यह जो छोले हमने मारिनेट किये हैं इस वॉक में सब को ट्रांसफर कर लें ठीक है यह मसाले जो है यह भी सारे बिल्कुल निकाल लें इस से ताकि जितना आपने मसाला डाला वो तो सारा इसमें डल जाए अब मसाले डल गए है और छोले को मैंने इस वॉक में डाल दिया इस पर यह अद्रक के लच्छे यह डाल दिया आपने अद्रक के लच्छे हरी मिर्चे यह कटिवी हरी मिर्चे और साथी साथ तमाटर यह कुछ तमाटर डा दिए इसमें खी को जो है बिल्कुल गरम होने जना मतलब जैसे धुआ निकले घी में तब तक घी को गरम करना है फिर इन छोलों के उपर डालना है ताकि मतलब बढ़िया फ्लेवर जो है मसाले फटा-फट पक जाएं और उसके बाद सारे जो छोले हैं वो जल्दी फटा- यह देखिए पूरा छोले के उपर डाला और फटा-फट छोले आपने मिक्स करने है क्या बात है कितना पढ़िया फ्लेवर है ना मज़ेदार है सिंपल सी डिश अच्छा इसमें यह भी नहीं करना है कि आपने टमाटर गलाने है या बाकी चीज़ें गलानी है ना यह जो ट मसाले भी अच्छी तरह से भून जाएंगे और टमाटर थोड़ से गलेंगे बहुत जादा नील उतने ही गलने चीज़े और इस छोले को फटा-फट पूरियों के साथ आप अटूरों के साथ सर्व करें है मज़ेदार है यह देखिए छोले बिलकुल तयार हो गया अब इस और यह छोले तयार है चाहें तो इसके उपर थोड़ा साहरा धनिया डाल देते हैं और बिलकुल ऐसे ही गर्मा गरम परोसे हैं और जैसे मन चाहे वैसे खाएं छोले कडाई मतलब कडाई छोले सिर्फ आपके लिए